हाय, कैसे हैं आप सब? होपफुली सब बहुत अच्छे होंगे और अपना बहुत सारा ध्यान रख रहे होंगे। यार टोयोटा इनोवा लवर्स के लिए गुड न्यूज़ आ गई है। आपकी फेवरेट इनोवा अब आपको पेट्रोल वेरिएंट के साथ साथ हाइब्रिड में भी मिलेगी, जिसका सिंपल मतलब ये है कि अब आपको और ज़्यादा एफिशिएंसी मिलेगी और ज़बरदस्त परफॉर्मेंस मिलने वाली है। सिर्फ एफिशिएंसी नहीं, इसके साथ साथ बहुत सारे मेजर चेंजेस भी किए गए हैं हमारी टोयोटा इनोवा में। अब इसका न्यू नेम होगा टोयोटा INNOVA HYCROSS. इसका ग्लोबल डेब्यू ऑलरेडी इंडोनेशिया में हो चुका है, जहां इसे नाम दिया गया था Innova zenix, और अब फाइनली इसका लॉन्च इंडिया में भी होगा and that is on twenty fifth November 2022, मतलब सिर्फ एक दो दिन की बात है। फिर INNOVA HYCROSS होगी बिल्कुल हम सबकी आंखों के सामने हमारे वॉक अराउंड रिव्यू के साथ। टोयोटा ने कंफर्म किया है कि ये कार इस बार हाइब्रिड पावर ट्रेन के साथ आएगी, which is Toyota hybrid system, या आप इसे टी एच एस भी बोल सकते हैं। और ये सेम पावर ट्रेन आपको अर्बन क्रूजर हाई राइडर में भी मिलता है। जो आपके नॉन हाइब्रिड हैं उसके अंदर आपको दो लीटर का पेट्रोल इंजन मिल रहा है, और जो आपका हाइब्रिड है उसके अंदर आपको टू लीटर पेट्रोल इंजन के साथ साथ फुल ऑन हाइब्रिड टेरेन भी मिलेगा। और बहुत स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है कि INNOVA HYCROSS में भी डीजल इंजन को डिसकंटिन्यू ही रखा जाएगा। कार के लुक्स की बात करते हैं तो फ्रंट को टोटल चेंज किया गया है। यहाँ पर आपको स्टाइलिश ग्रिल मिलती है जो बहुत कार को रिफ्रेशिंग लुक दे रही है। एलईडी हेडलैम्प्स आपको मिल जाते हैं। आपके जो फ्रंट और रियर बम्पर है वो भी बहुत ज़्यादा चेंज किए गए हैं, तो उसकी वजह से इन टोटल जो कार की लुक है वो आपको बहुत ज़्यादा एसयूवी की तरह लगेगी। इस बार गाड़ी आपको पुरानी लुक बिल्कुल नहीं देने वाली, बहुत एक मस्कुलर सा एसयूवी लुक लेके आए हैं ये लोग। तो एमपीवी वाले इल्यूजन से आप लोग इस बार निकल जाएंगे और ये गाड़ी आपको फुल ऑन एसयूवी ही दिखने वाली है। टायर्स की बात करें तो यहाँ आपको जी वेरिएंट में 16 इंच एलॉय व्हील्स मिलते हैं, जबकि हाइब्रिड में आपको 18 इंच एलॉय व्हील्स मिलेंगे। कार के बैक प्रोफाइल की अगर बात करेंगे तो कार का बैक भी काफ़ी स्टाइलिश बनाया गया है। आपके पास एलईडी टेल लैम्प्स दिए गए हैं जो बहुत क्लासी लुक दे रहे हैं आपको। अगर आप टेल गेट की बात करेंगे तो ये आपको पावर टेल गेट दिया गया है और इसमें फर्स्ट टाइम आपका इंट्रोड्यूस किया गया है voice command. Means voice command की हेल्प से आप अपने टेल गेट को ओपन एंड क्लोज कर सकते हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग फीचर लगा मुझे। Electric parking brake and brake hold की फैसिलिटी भी आपको मिल जाएगी। इंटीरियर कैबिन की अगर हम लोग बात करें तो आपको बहुत स्पेशियस फील होगा। बैक साइड में जो हमारी रियर सीट्स हैं ये आपको बिल्कुल ऐसा फील देगी जैसे आपको वेलफायर में मिलता है। मींस जो आपकी कैप्टन सीट्स हैं उनको रिक्लाइनर बनाया गया है और जो आपका नीचे फुट रेस्ट है वो भी आपको मिलता है ताकि आप मैक्सिमम कंफर्ट को एंजॉय कर सकें।
hycross TNGA platform पर बनाई गई है। TNGA का मतलब होता है टोयोटा न्यू ग्लोबल आर्किटेक्चर। यहाँ पर जैसे गाड़ी पहले आपको ladder on frame architecture based थी, इस बार ये मोनोकॉक आर्किटेक्चर बेस्ड है। मींस गाड़ी सिंगल ही फॉर्म में बनाई गई है, एक सिंगल स्ट्रक्चर इसका क्रिएट किया गया है, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा कंफर्ट फील होगा और आपकी जो राइड क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाती है। आपको hycross में 10 inch dual rear seat entertainment system भी मिलेगा, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ होती है। और बोला जाता है कि देखिए जितना पैसा हम लोग खर्च करें और कंपनी हमें उतनी फैसिलिटी दे दे तो बहुत बढ़िया हो जाता है। तो ये वही एक एड ऑन चीज़ है कि आपको मल्टीमीडिया स्क्रीन मिल जाते हैं रियर सीट पर भी। चलिए अब बात करते हैं hycross के पावर ट्रेन यानी इंजन की। जी एंड we में आपको पेट्रोल इंजन मिल रहा है और जो आपका हाइब्रिड वेरिएंट है वो आपका माइल्ड हाइब्रिड नहीं है, it is your complete hybrid system, जो हमारा हाई राइडर एंड विटारा में भी सेम है। बट यहाँ इनोवा में जो मेजर चेंज किया गया है वो है कि इसमें टू लीटर पेट्रोल इंजन है, जबकि हाई राइडर या फिर हम विटारा की अगर बात करें तो वहाँ पे 1.5 पेट्रोल इंजन का यूज़ किया गया है। फिर भी आपको टू लीटर पेट्रोल इंजन छोटा लगेगा for this big size MPV। उसके लिए टोयोटा ने बहुत स्मार्ट मूव लिया है, जिसमें कार का वेट रिड्यूस किया गया है, जिससे आपको बेटर एफिशिएंसी एंड परफॉर्मेंस मिलेगी in terms of driving. Car की स्पेक्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर पुरानी वाली जो हमारी इनोवा क्रिस्टा है उससे थोड़ा सा आपकी विड्थ को भी बढ़ाया गया है और लेंथ को भी बढ़ाया गया है। ऑल न्यू सस्पेंशन इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। आपको यहाँ पर पैनोरामिक सनरूफ मिल जाता है। आपको मैं बता चुकी हूँ ऑलरेडी कि हमें front and rear bumper spoilers मिल जाते हैं। बहुत रिस्पॉन्सिव इंजन है यहाँ पर, एफर्टलेस स्टीयरिंग आपको दिया गया है, इल्यूमिनेशन लाइट्स भी आपको न्यू मिल जाती है। कैबिन बहुत ज़्यादा स्पेशियस है हमारा। कैप्टन सीट्स विद ऑटोमैन, मैंने आपको बताया फुल ऑन रिक्लाइनर है आपके पास विद your foot rest. और यहाँ पर आप अपनी कार में वायरलेस चार्जर भी देखेंगे, पैनोरामिक व्यू मॉनिटर भी आपको मिलता है। मींस इस गाड़ी के अंदर आपको 360 डिग्री कैमरा कवरेज भी मिल रही है। ड्राइविंग परफॉर्मेंस भी इस कार की बहुत इम्प्रूव की गई है और एक्सेलरेशन जो हमारी है वो बहुत ज़्यादा लीनियर एंड रिस्पॉन्सिव है because of additional supply of power from the motor, क्योंकि मोटर लगी आपको पावर मिल जाएगी, जिसकी वजह से जब भी आप एक्सेलरेट करेंगे तो आपको लीनियर रिस्पॉन्स मिलता है बढ़ी हुई पावर के साथ। ये जो इंजन यहाँ पर टू लीटर यूज़ किया गया है, आपको मैं बता देती हूँ कि जो ग्लोबल मार्केट में इंजन आता है ना दोस्त हमारा, वहाँ पर भी टोयोटा एंड लेक्सस में टू लीटर इंजन ही यूज़ होता है, जो इस बार हमारी टोयोटा Innova hycross के अंदर यूज़ होने वाला है। अगर आप इसे प्रेजेंट इनोवा क्रिस्टा से कंपेयर करेंगे तो यहाँ आपको बहुत सारी डिफरेंट चीज़ें मिलेगी। जैसे नंबर वन मैंने बोला इम्प्रूव्ड इंजन आपको मिल जाता है। Number two all new suspension for smooth driving आपको मिल जाता है। पैनोरामिक सनरूफ हमें मिल जाता है, वायरलेस चार्जर हमें मिल जाता है।
Rear seats are recliner with footrest, जो पहले नहीं होता था, नॉर्मल सीट्स होती थी हमारी। मोनोकॉक चेसिस आपको मिल जाती है, जिसकी वजह से जो आपकी वाइब्रेशंस हैं कार में वो रिड्यूस होती हैं और आपको स्मूदर राइड्स मिलती है। डिलीवरी की बात करें तो मिड जनवरी 2023 तक आपको डिलीवरी मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। बट जिस हिसाब से एक गाड़ी बनाई गई है, बिलीव मी, बहुत स्टाइलिश कार है ये। ज़बरदस्त लुक्स के साथ, ज़बरदस्त फीचर्स के साथ इसको इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, तो लोग इसके ऊपर क्रेज़ी होने वाले हैं। बहुत सारी गाड़ियाँ होती हैं जिनका सिर्फ हाइप क्रिएट किया जाता है, लेकिन येस, ये गाड़ी हाइप होने लायक ही है। मैं बोलूँ तो लिटरली मैं दीवानी हो गई हूँ इस कार के लुक्स के, इसके फीचर्स के, और जिस तरीके से Innova hycross में काम किया गया है, कस्टमर फीडबैक पे इतना ध्यान दिया गया है कि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। तो इस कार का वेटिंग पीरियड तो माइंड ब्लोइंग होने वाला है, बहुत ज़्यादा वेटिंग जाने वाली है दोस्त। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो मिड जनवरी में एक बार शोरूम में जाके आप पता कर लीजिएगा, या फिर हमारी वीडियो के थ्रू हम आपको एग्जैक्ट डेट बता देंगे कि कब से आपकी Innova hycross की बुकिंग स्टार्ट हो रही है। तो चलिए दोस्त, ये थी हमारी Innova hycross जिसका लॉन्च हो रहा है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर मुंबई में, और हमें इनवाइट किया गया है और ज़रूर जाएंगे आपके लिए। और वहाँ जाकर आपको ये गाड़ी मैं फुल ऑन दिखाऊंगी कंप्लीट वॉक अराउंड के साथ। और मतलब वर्ड्स नहीं है मेरे पास, कितनी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं इस कार को फेस टू फेस देखने के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, बहुत ही ज़्यादा खुश रहिए। Love you all, bye.